आज मैंने बनाई ए अरबी की सूखी चटपटी सबजी तो चलिए बनाते हैं Hello friends, welcome back to my youtube channel तो आज मैं बना रही हूँ चटपटी अरबी चटपटी सूखी अरबी उसके लिए मैंने 200 ग्राम अरबी लिया अरबी को छील लिया अच्छे से धो लिया इसको अब मैं इसको इस तरीके से लंबे-लंबे काट लूँगी पतले-पतले, इस तरीके से मुझे पतले-पतले काटने हैं, लंबे-लंबे, तो यह मैं काट के रेडी कर लेती, अगर आपके हाथ में भी खुझली होती है, अर्भी काटते वे तो आप थोड़ा सा तेल लगा लिज तो यह बाद में बज जाता है, वो अच्छा नहीं लगता, तो बहुत जादा तेली हो जाता है, इसलिए हम कम डाल रहे हैं, मैंने मस्टर्ड डाला है, आब इसको मैं अच्छे से गरम करला हूं, तो मैंने आदा चमच अजवेज डाल दिया, और साथ ही डाल दूगी अर्भी प्रोसेस के अंदर में को तीन से चार मिनट लगे हैं अब मैं इसमें डाल जूँगी नमक अपने टेस्ट के हिसाब से जितना भी आप खाते कम या जादा थोड़ा सा हल्दी पाउडर अब एक मिनट के लिए हम इन दोनों चीजों को भून लेंगी जो हल्दी की कच्छी सी मह होती है वो निकल जाए बस और यह सब्जी इतनी टेस्टी बनती है कि आप पराठे में रोल बनाके इसका आप बच्छों को टिफिन के अंदर दे सकते हो आप वर्किंग वूमन हो तो आप अपने लिए भी यह सब्जी लेके जासे जल्दी से खराब भी नहीं पटपट बन हो चुका है एक मिनिट मुझे पकाते हैं अब इसमें मैं डाल दूँगी एक चम्मच छोटी चम्मच धनिया पाउडर अपने टेस्ट के इस साब से इंको भी हम आदे मिनिट के लिए ऐसे ही भून लेंगे इसके अदर आप दो टीस्पून पानी डाल दीजी जो मसाला है व हमारी सब्जी बनके रेडी भी हो गई है अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा नीम्भू नीम्भू या पमचूर पाउडर है तो वो डाल सकते हैं तो मैं नीम्भू डाल दूँग और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो तैयार है हमारी अर्भी की सूखी सब वीडियो पसंद आईए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए